मैं बहुत दिन से देखा थाँ ये भाजपा के जो सिर्ष नितित किसान मन के बारे में अनाप सनाप बात करा थे लगते एकर मन के मांसिक दिवालिया पन हो गए एकर सिर्ष नितित मन है किसान भाई मला आतंक वादी बोल थे ओकर बाद आज हमर प्रदेश में 36 गड़ में एक कत्दावर पूर्व मंतरी जो क्रिसी मंतरी भी रही चुके है ओकर स्टेट्मेंट लग देखो ओकर कहने है किसान नक्सली है सर्माना चाहिए ऐसे एक अनुभवी नेता को हमारे किसान भाईयों के बारे में ऐसा बोलना क्या 36 गड़ वासियों को ये उचित लगता है कि हमारे किसान भाई जो हमारे 36 गड़ के किसान महनत करते हैं वो नक्सरी नदर आते हैं इसलिए हम लोगों ने कल रिजमोहन अग्रवाल जी के यहां हमने उसके बंगले में घेराव किया भाजपा की केज़ सरकार ने तीन काले कानून लाए जो किसान विरोधी है देश भर के किसान आंदोलन रत है अब दिल्ली बार्डर से ये आंदोलन पूरे देश में फैल रहा है भाजपा अपनी जमीन खसकती देख के परिशान है इसलिए किसानों के खिलाप भाजपा अनरगल बाते कर रही है इस देश के किसानों को भाजपा में कभी आतंकी कहा, कभी खालिस्तानी कहा, कभी मावाली कहा हाली में एक भाजपा निता ने मनकसली तक कह डाला किसानों को 36 लाग किसान हैं 36 गड़ में, पूरे देश में करोडों किसान है भाजपा जिस प्रकार से किसानों का अपमान कर रही है और किसानों के समर्थन में आने के कारण कांग्रेश को कोस रही है किसान हितकारी नीटियों के कारण भूपेश बगेल जी का विरोध कर रही है वो अपने गर्यवान में जहाग कर देखे किसानों का विरोध भाजपा को इस बार उखार पेकेगा पूरे देश में कहीं भाजपा देखने को नहीं मिलेगी लेकि देखे 36 में कृषी सुधार विरोध में जिस तरीके से राकेश टिकेट और उनके साथ में तथा कथ हीद जो किसान चकारे शर्कार कें पीटमे लिए यह पर इबन नहीं थे। यह रखने खराल के लिद City वहाल कहता है। यह पूरे इवेंट